नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप जॉब चेंज करोगे तो आप अपना nps अकाउंट कैसे चेंज कर सकते हो, ये चीज़ ध्यान रखना। ये आपका प्रोसीजर Online है, लेकिन कोशिश करना कॉर्पोरेट वाले जो आपका नया जॉब जाओगे वहाँ पे अपना पैन नंबर पुट कर देना, वही वो चेंज कर देंगे। प्रोसीजर बता रहा हूँ मैं आपको। आप nps लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद ट्रांजैक्ट Online का ऑप्शन है, यहाँ पे आना। सब इनिशिएट सब्सक्राइबर शिफ्टिंग है, यहाँ पे आना। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे आपका Online रिक्वेस्ट है, इनिशिएट रिक्वेस्ट है, इस पर क्लिक करना। डिजिटल मोड है, इस पर क्लिक करना। कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे देख लो आपको डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, वो आपको प्रोवाइड करना होगा। ओटीपी वेरिफिकेशन होगा, वो प्रोवाइड करना पड़ेगा। कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे टायर वन में मेनली टैक्स बेनिफिट होता है, तो टायर वन ही मेनली चेंज करते हैं लोग, लेकिन दोनों प्रोसीजर सेम है आपका। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करो। जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे देख लो, अगर मान लो आप प्राइवेट जॉब चेंज कर रहे हो तो सिंपल है, कैसे आपको nps अकाउंट चेंज करना है। यहाँ पे देख लो टारगेट कॉर्पोरेट पे आना, ये आपका ऑलरेडी कॉर्पोरेट मोड में होगा। टाट यहाँ पे आप, मैं सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे देख लो आपका बिरला का जितना भी कंपनी है जो nps से रजिस्टर्ड है उसका लिस्ट यहाँ पे आपको आ चुका है। आपको बस सेलेक्ट करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो डॉक्यूमेंट मांगेंगे वो प्रोवाइड करना है, वो वेरीफाई करेंगे बैक एंड से। अगर चीज़ें डॉक्यूमेंट सही हैं तो आप ओटीपी के थ्रू जो है वेरीफाई कर दो और जो है आपका चेंज हो जाएगा। कोशिश करना ये आप Online मत करो, जो पैन नंबर है आपका वो पैन नंबर जो है आप दे दो कंपनी वाले को, जो नई कंपनी में आप ज्वाइन कर रहे हो वही जो है पूरा काम कर देंगे शिफ्टिंग का, आपको हेडेक नहीं लेना है, वो आसानी से कर देंगे आपको। सिंपल प्रोसीजर है, आपको दिक्कत नहीं होगी। एक और सवाल आपके मन में आएगा, सर जो पैसे एक्यूमुलेट हुए हैं क्या वो विड्रॉ होना होगा पहले फिर से नया होगा? नहीं, जो एक्यूमुलेट हो चुका है आपका वो सिक्सटी ईयर से पहले निकाल नहीं सकते। जो जितना एक्यूमुलेट हो चुका है इंटरेस्ट के साथ, रिटर्न के साथ, उसके ऊपर जितना आपका Investment होगा वो वहाँ से एड ऑन हो, हो जाएगा, तो आप विड्रॉ नहीं कर सकते, ये चीज़ ध्यान रख लेना। समझ गए कैसे आप इसको चेंज कर सकते हो, मैंने बता दिया है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो जो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।